Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, NMC ने MBBS bds admission 2023-24 बैच के लिए शेड्यूल जारी कर दिया है और अभी खुशी की बात यह है कि Counselling जल्द ही स्टार्ट होने वाली है। ये Counselling कब से स्टार्ट होगी, MCC का कब तक शेड्यूल आ जाएगा, स्टेट की Counselling कब तक स्टार्ट होगी, इस विषय पर इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। साथ ही साथ ये भी चर्चा करेंगे कि इस बार कॉमन Counselling होगी या नहीं होगी। मैं आपको ऑफिशियल प्रूफ के साथ में बताऊंगा कि इस बार कॉमन Counselling हो सकती है या नहीं हो सकती और ये Counselling कब से स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी है। तो इन सब विषय पर हम इस वीडियो पे चर्चा करेंगे। जो NMC ने नोटिस दे रखा है, जो शेड्यूल जारी कर रखा है, उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो all india quota, state, ayush, veterinary के लिए हमारी बुक अवेलेबल है। इसको आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से डाउनलोड कर सकते हैं। आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। इसमें जो फैसिलिटी है, चॉइस लिस्ट दी गई है 2023-24 के लिए, उसके अकॉर्डिंग आप चॉइस फिल कर सकते हैं। प्रीवियस ईयर की Cutoff दी गई है इसमें। स्टेट, ayush, वेटनरी सभी के लिए बुक है। state quota की बुक में भी ये सारी फैसिलिटी है। हर एक स्टेट का Counselling प्रोसीजर क्या है उसके बारे में भी समझाया गया है। जो ओपन स्टेट में कैंडिडेट admission लेना चाहते हैं उनके लिए भी सारी इसमें इंफॉर्मेशन दी गई है। तो मैं सोचता हूं ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से इसको डाउनलोड कर लें। अब बात करते हैं इसमें जो NMC ने कैलेंडर जारी किया है 2023-24 के लिए, उसके बारे में हम बात कर लेते हैं यहां पर। तो जो ये कैलेंडर जारी किया है, ये ऑफिशियल गजट मैंने पहले भी वीडियो बना के बताया था, 2 जून का ऑफिशियल गजट है और उसके बाद में 12 जून का नोटिस दे रखा है एक NMC ने, उसमें ये सारा प्रोग्राम दे रखा है कब से स्टार्ट होंगी क्लासें। तो इसमें ये जो बैच है 23-24 के लिए, ये अगस्त महीने में स्टार्ट हो जाएगा। ये क्लियरली NMC ने मेंशन कर दिया है, क्लियर मेंशन कर दिया है कि अगस्त में 2023-24 बैच के लिए क्लासें स्टार्ट हो जाएंगी। और जब ये अगस्त में क्लासें स्टार्ट होंगी, यानी कि अगस्त में जब क्लासें स्टार्ट होती हैं तो इसकी Counselling MBBS bds admission के लिए जो Counselling स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी है वो जुलाई फर्स्ट वीक में स्टार्ट होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। क्योंकि जब जुलाई फर्स्ट वीक में स्टार्ट होगी Counselling MCC की, तभी ये अगस्त महीने से क्लासें स्टार्ट होंगी। क्योंकि ऐसा होता है जो Counselling के जो Counselling का शेड्यूल रहता है MCC का, उसके मिड में क्लासें स्टार्ट होती हैं। किसी भी एकेडमिक कैलेंडर में उसके मिड में क्लासें स्टार्ट हो जाती हैं और MCC का एक राउंड के लिए 20 डेज का टाइम लिया जाता है। मतलब कि अगर first round है तो उसमें 20 डेज का टाइम लिया जाता है, उसमें चॉइस फिल के लिए टाइम लिया जाता है, उसके अंदर रिपोर्टिंग के लिए टाइम दिया जाता है। तो अगस्त में क्लासें संभव तभी होंगी जब जुलाई फर्स्ट वीक में Counselling स्टार्ट होगी, और NMC ने ये क्लियर कर दिया है कि अगस्त में क्लासें स्टार्ट होंगी। जब जुलाई फर्स्ट वीक में क्लासें स्टार्ट होगी तो MCC का शेड्यूल कब तक आ जाएगा? तो MCC का शेड्यूल जून लास्ट वीक यानी कि इस महीने के लास्ट वीक में MCC का शेड्यूल जारी हो जाएगा। इसके अकॉर्डिंग, NMC के अकॉर्डिंग अगर हम मानते हैं कि अगस्त में क्लासें स्टार्ट होंगी तो MCC का शेड्यूल है Counselling का, वो जून लास्ट वीक में आ जाएगा। MCC का जब शेड्यूल जारी होता है उसके साथ साथ स्टेट की Counselling का शेड्यूल भी जारी हो जाता है। इसका प्रोसीजर ये होता है कि पहले MCC का first round होगा, स्टेट का first round होगा, उसके बाद में MCC का second राउंड होगा, उसके बाद स्टेट का second राउंड होगा, और इस प्रकार से ये Counselling आगे कंटिन्यू रहती है। इसमें एक Counselling के लिए, एक राउंड्स के लिए स्टेट का भी उतना ही टाइम लगता है और MCC का भी उतना ही टाइम लगता है, यानी कि 20 डेज का टाइम लिया जाता है। तो इसमें ये जो Counselling स्टार्ट होगी वो जुलाई फर्स्ट वीक में होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी है। ये इसके अकॉर्डिंग बता रहा हूं मैं आपको, जो NMC ने MBBS BDS course 2023 बैच के लिए शेड्यूल दे रखा है उसके अकॉर्डिंग। अब बात करते हैं कॉमन Counselling के बारे में कि इस बार कॉमन Counselling होगी या नहीं होगी। तो इस बार कॉमन Counselling होने की कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। मैं इसलिए बता रहा हूं, क्यों पॉसिबिलिटी नहीं है, क्योंकि कॉमन Counselling के लिए एक MCC को या फिर कोई भी जो अथॉरिटी Counselling करवाएगी उसको सॉफ्टवेयर डेवलप करना पड़ेगा। इसके लिए सारे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हैं जो स्टेट के 85% के सारे रिजर्वेशंस हैं जो स्टेट Counselling करवाता है वो ही सारे के सारे इसमें इंप्लीमेंट करने पड़ेंगे। और जब ये इंप्लीमेंट इतना करना पड़ेगा तो इसमें काफी समय की जरूरत होती है। अभी समय नहीं है, ये Counselling जल्द स्टार्ट होने वाली है, इसलिए कॉमन Counselling की कोई भी पॉसिबिलिटी नहीं है, कोई भी कॉमन Counselling की पॉसिबिलिटी नहीं है इस साल के लिए। जो NMC ने नोटिस दे रखा है, गजट दे रखा है, उसमें अगली साल ये कॉमन Counselling हो सकती है। इस बार कॉमन Counselling के लिए आ, समय की काफी जरूरत रहेगी। तो मैं सोचता हूं, मे, मेरा ये पर्सनल व्यू है कि इस बार कॉमन Counselling नहीं होगी। तो इस वीडियो में मैं फिर से आपको समराइज करवा देता हूं। NMC ने जो 2023-24 बैच के लिए क्लासें स्टार्ट होने की डेट दे रखी है वो अगस्त महीने से स्टार्ट होगी। ये अगस्त फर्स्ट वीक में हो सकता है, अगस्त महीने से स्टार्ट होंगी। तो ये तो क्लियरली दे रखा है। और इसके तहत हम देखें कि ये Counselling कब स्टार्ट हो सकती है, तो जुलाई फर्स्ट वीक में Counselling स्टार्ट हो सकती है और इसका शेड्यूल जून लास्ट वीक में आ सकता है। ये पॉसिबिलिटी इस NMC के नोटिस के अकॉर्डिंग है। ये तभी संभव है, ये क्लासें तभी अगस्त में संभव है जब जुलाई फर्स्ट वीक में Counselling स्टार्ट होगी। तो ये जानकारी थी Counseling के बारे में। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं। mbbs के रिलेटेड जितनी भी सारी इंफॉर्मेशन जो स्टूडेंट mbbs कर रहे हैं उनके रिलेटेड, नेक्स्ट Exam की रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन हम आपको समय-समय पर देते रहते हैं। तो आप इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक मैं Harsahay chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।